और आपको बता दें, इस वक्त की बड़ी खबर, एक बार फिर ट्रेन पटरी से उतर गई है। पश्चिम बंगाल के हावड़ा से मध्य प्रदेश के जबलपुर जा रही शक्तिपुंज एक्सप्रेस के सात डिब्बे पटरी से उतर गए हैं। सुबह साढ़े छह बजे के करीब यह हादसा हुआ। हम आपको बता रहे हैं कि किस तरह से उत्तर प्रदेश के सोनभद्र के ओबरा के पास ग्राफिक्स के जरिए समझिए, एनिमेशन के जरिए ये ट्रेन जा रही थी शक्तिपुंज एक्सप्रेस। रफ्तार इसकी धीमी थी, तभी टूटी हुई पटरी के ऊपर गुजरने की वजह से सात डिब्बे पटरी से उतर गए। शक्तिपुंज एक्सप्रेस जो पश्चिम बंगाल के हावड़ा से मध्य प्रदेश के जबलपुर जा रही थी, गनीमत ये रही कि इस हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ है। सुबह साढ़े छह बजे की घटना है, जिस वक्त ट्रेन की रफ्तार काफी धीमी थी। फफराकुंड रेलवे स्टेशन के पास यह हादसा हुआ और ये देखिए टूटा हुआ ट्रैक आप देख रहे हैं, कितना खतरनाक, कितना भयंकर ये मंजर, जहां पर पटरी टूटी हुई है और इसी टूटी हुई पटरी के चलते इस पर जब ट्रेन के डिब्बे दौड़ रहे थे धीमी गति से ही सही, सात डिब्बे पटरी से उतरे हैं सोनभद्र में। यूपी के सोनभद्र में यह बड़ा हादसा हुआ। गनीमत ये रही कि कोई हताहत नहीं हुआ है, लेकिन किस तरह से ये ट्रैक कटा हुआ है, पटरी टूटी हुई है, वो आपको साफ दिखाई दे सकता है। जानलेवा ये और सीधे तौर पर कितनी बड़ी लापरवाही जो रेलवे की तरफ से हर मौके पर सामने आती है, इसका खामियाजा आम लोग भुगतते हैं। गनीमत ये थी कि ये ट्रेन बहुत धीमी गति से आगे बढ़ रही थी, वरना पिछली जो दो घटनाएं हमने उत्तर प्रदेश से ही देखी, उनमें एक घटना में किस तरह से ट्रेन के डिब्बे एक दूसरे पर चढ़ गए थे, कितने यात्रियों की उसमें जान गई थी, वो पूरी खबर हमने आप तक पहुंचाई थी। ऐसा लगता नहीं कि इन हादसों से रेलवे कोई सबक लेता है। कैसे आप उस ट्रैक पर ट्रेन चला सकते हैं जो ट्रैक टूटा हुआ है, पटरी दुरुस्त नहीं है और आप उस पर ट्रेन चला रहे हैं। ऐसे ही यूपी के सोनभद्र में हादसा हुआ है, पटरी टूटी हुई थी। ये देखिए तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और इस टूटी पटरी से ट्रेन गुजर रही थी। पश्चिम बंगाल के हावड़ा से मध्य प्रदेश के जबलपुर जा रही ये ट्रेन डिरेल हुई है। सात डिब्बे इसके पटरी से उतरे हैं, लेकिन हादसे में कोई हताहत नहीं हुआ। सोनभद्र में ओबरा के पास ये ट्रेन हादसा हुआ है। ये पहला ट्रेन हादसा नहीं है हाल के दिनों में, इससे पहले भी यूपी से ही दो घटनाएं सामने आई हैं, एक आरा से, एक मुजफ्फरनगर से। और आप देख सकते हैं कि सोनभद्र में एक बार फिर से हादसा हुआ, टूटी हुई पटरी दिखी। अब रेलवे से पूछा जाना चाहिए कि इसका जिम्मेदार कौन है, क्या किसी के खिलाफ कार्रवाई होगी, क्या ऐसी घटनाओं से रेलवे सबक लेता है? बुलेट ट्रेन की बात करने वाला ये देश अपने आप पटरियां तक दुरुस्त नहीं रख सकता जिस पर ट्रेनें चल सकें, आम ट्रेनें चल सकें। ट्रेन की रफ्तार बहुत धीमी थी, सुबह साढ़े छह बजे का वक्त था, इसीलिए कोई बड़ा हादसा होने से टल गया, वरना आमतौर पर तेज रफ्तार से अगर गाड़ी ऐसी टूटी हुई पटरी पर भागे तो ना सिर्फ डब्बे उतरते हैं पटरी से, बल्कि एक दूसरे पर चढ़ने का भी खतरा रहता है।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।